नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक चौहान और I am the one who takes care of English language at Super Coaching. मैं जो है सुपर कोचिंग में इंग्लिश पढ़ाता हूं। तो आज मैं आपके सामने एक 10-15 मिनट का एक बेहतरीन वीडियो लेके आया हूं, जिसके अंदर आपको मैं DSSSB PRT से रिलेटेड एक कंप्लीट SYLLABUS की डिटेल, how to prepare, कैसे करना है और सारी चीज़ों को लेकर मैं आपके सामने आया हूं। ठीक है, तो आइए दोस्तों, और मैं एक क्लियर कट बता दूं, DSSSB एक बहुत प्रॉमिसिंग एग्जाम है, आने वाला है। अब मैं कोई हाइप क्रिएट नहीं करूंगा, कुछ वैकेंसीज आ चुकी है, कुछ अब आने वाली है, और अब सबसे इंपॉर्टेंट एग्जाम, क्योंकि देखिए बाकी सारे एग्जाम अब जा चुके हैं। ठीक है, बिहार का एग्जाम हो गया, केवीएस का एग्जाम हो गया, अब हमारे सबके सामने एक बहुत बड़ा जो एग्जाम आ सकता है, या तो वो यूपीटीजीटी है, जो मेरे को लगता है कि अभी एक दो महीने ठंडे बस्ते में जा चुका है। अब जो सबसे ज़्यादा उम्मीद है वो अटकी हुई है DSSSB exam पे। और मैं पूरा जितनी भी न्यूज़ आती है या जितना भी कोर्ट की तरफ से फटकार लगाई गई है कि वैकेंसी रिलीज़ करो और वो सब है, तो एक शीयर प्रेशर देखने को मिलता है गवर्नमेंट पे कि भाई अब उनको वैकेंसी रिलीज़ करनी पड़ेगी और कहीं ना कहीं आने वाले जल्दी समय में, क्योंकि यार DSSSB ऐसा एग्ज़ाम नहीं है कि वैकेंसी आ गई फिर आप तैयारी शुरू कर रहे हो और आपका एग्ज़ाम निकल गया। बहुत कंपेटिटिव एग्ज़ाम है। तो DSSSB के लिए मेरी रिक्वेस्ट है कि आप जल्दी से जल्दी तैयार होके बैठ जाइए, है ना, कि जैसे ही एग्ज़ाम आएगा बस सिर्फ प्रैक्टिस सेट लगाऊंगा और मेरा एग्ज़ाम निकल जाएगा। तो तैयारी करके बैठ जाइए। मैं हमेशा से बोलता हूं, एग्ज़ाम आने के बाद तैयारी मत करिए, प्लीज़ मेरी ये रिक्वेस्ट है। आप तैयारी कहीं से भी करिए, वो आपकी अपनी चॉइस रहती है हमेशा, बट तैयारी करके बैठ जाइए, राइट। तो चलिए आइए, आज मैं आपको DSSSB PRT को लेकर पूरी डिटेल बताने वाला हूं। हर एक चीज की हम बात करेंगे, कितने मार्क्स चाहिए, कितना क्या है। आज हम कट ऑफ की बात नहीं करेंगे बस, ठीक है, कट ऑफ की हम सेपरेट वीडियो रखेंगे, ठीक है। तो देखिए जल्दी से आपके सामने ये चीज आपको दिख रही होगी कि आपके सामने जो DSSSB का है, ठीक है ना, अगर मैं बात करूं तो ये आपका बेसिकली आ, कितने नंबर का आता है, मैं थोड़ा सा साइड हो जाता हूं, ये आप देख लीजिए। DSSSB का जो एग्जाम का जो पैटर्न है दोस्तों, ठीक है, DSSSB का जो एग्जाम का पैटर्न है, तो अगर मैं उसकी बात करूं तो देखिए हमारे पास ये डिवाइडेड है पांच सेक्शन में, ठीक है, ये डिवाइडेड है पांच सेक्शन में जो कि हंड्रेड नंबर के आएंगे, और ये डिवाइडेड है हमारा एक मेन सेक्शन जिसको आप बोलते हैं ना मेन पेपर या फिर सब्जेक्ट पेपर जो है, ठीक है ना, तो वो हमारा डिवाइडेड है हंड्रेड में।
तो यहाँ पर अगर मैं आपको दिखाऊं दोस्तों तो ये देखिए आपका जो जर्नल अवेयरनेस है वो आपका 20 नंबर का आता है, 20 क्वेश्चन है, 20 ही मार्क्स है। रीजनिंग आपकी 20 नंबर की आती है, ठीक है। अरिथमेटिकल एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी यानी मैथमेटिक्स जो है वो आपका 20 नंबर का आता है। इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रीहेंशन आपकी 20 नंबर की आती है, ठीक है। और अगर मैं बोलूं हिंदी लैंग्वेज जो है ये भी आपका 20 नंबर का। तो ये आपका एक जर्नल पेपर के तौर पे देखा जाता है। ये आपका बेसिकली क्या है, ये आपका एक जर्नल पेपर है जो कि आपका 100 नंबर का आता है। और दूसरा गाइज अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे सब्जेक्ट कंसर्न है जो कि पीआरटी के अंदर जो है वो टीएम माना जाता है, टीचिंग मेथोडोलॉजी, जो आपका 100 नंबर का नजर आता है, ठीक है ना। ये इसको जनरल अवेयरनेस को हटा दीजिए, ठीक है, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं जो आपका 100 नंबर का नजर आता है, ठीक। तो अगर आप देखेंगे कि टोटल आपके 20 20 20 नंबर के हैं और अगर मैं देखूं तो सब्जेक्ट कंसर्न जो है वो आपका 100 नंबर का नजर आ रहा है। तो टोटल आपका जो ये है, देखिए इतना वाला जो पार्ट है वो आपका 100 का हो गया और बाकी आपका जो ये वाला पार्ट है वो आपका 100 का हो गया, राइट। तो हमारे पास ये टोटल जो है, अगर मैं देखूं तो ये टोटल हमारे पास कितने नंबर का बन गया, ये 200 नंबर का पूरा पेपर बन गया, राइट। अब अगर आप देखेंगे तो इसमें क्लियर लिखा हुआ है कि each of the question will carry 1 mark, यानी अगर वो 200 का है तो 200 का है तो एक नंबर का हर क्वेश्चन होगा, तो हमारे पास टोटल 200 क्वेश्चन होंगे। 0.25 का डिडक्शन है यानी माइनस मार्किंग होगी, ठीक है। और अगर मैं बोलूं तो मोड ऑफ द एग्जाम क्या है दोस्तों, मोड ऑफ द एग्जाम जो है वो आपका ऑनलाइन होगा। अभी तक फिलहाल यही है कि ऑनलाइन होता आया है, पहले ऑफलाइन होते थे फिर बीच में अब ऑनलाइन हो गया है। आने वाली नोटिफिकेशन में वो क्लैरिटी उसी टाइम मिलेगी कि एग्जाम ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा। मिनिमम ड्यूरेशन जो है, जो आपका टोटल ड्यूरेशन है वो आपका मिनिमम नहीं बोलूंगा, टोटल ड्यूरेशन जो है वो 2 घंटे की, यानी 1 मिनट में एक क्वेश्चन करने का आपको पूरा मौका मिलेगा, राइट। तो चलिए आइए आगे देखते हैं जनरल अवेयरनेस में। देखिए मैं ये भी बताऊंगा कि एक एवरेज स्कोर बच्चे का क्या रहता है, ठीक है ना। एक एवरेज स्कोर जो है वो बच्चे का क्या रहता है अगर वो एक तैयारी ठीक लेवल पे करता है। देखिए जनरल अवेयरनेस में लोग 8 से लेकर 10 नंबर तक का मैक्सिमम टारगेट रखते हैं, है ना, क्योंकि जनरल अवेयरनेस कहते हैं ना समुद्र है, तो समुद्र हिस्ट्री का मतलब ये नहीं हिस्ट्री, हिस्ट्री मतलब पूरी हिस्ट्री, पॉलिटी मतलब पूरी कॉन्स्टिट्यूशन। तो यानी जनरल अवेयरनेस में तो अगर आप देखिए 8-10 भी मैंने थोड़ा ज्यादा लिख दिया, अगर आप 6 से लेके 10 के बीच में नंबर ले आते हैं तो आपने बहुत अच्छा स्कोर करा है। अगर आपने 6 से लेकर 10 नंबर ले आते हैं तो आप एक अच्छा स्कोर किया है आपने, ये ध्यान रखना। इसके अंदर हिस्ट्री, पॉलिटी, कॉन्स्टिट्यूशन, ये सारी चीजें आपको नजर आती हैं।
अब देखिए रीजनिंग के अंदर जो है, रीजनिंग मेरा मानना है कि किसी भी, कोई भी व्यक्ति जो लोग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हैं तो उनका रीजनिंग अच्छा माना जाता है। ये एक अंडरस्टूड है, क्योंकि आप मल्टीपल एग्जाम्स देते हैं तो आपका रीजनिंग माना जाता है कि एक अच्छे लेवल पे रहता है। तो इसमें पंद्रह प्लस नंबर की उम्मीद की जाती है। ऑल्दो लोग इसमें सत्रह, अठारह, उन्नीस नंबर तक भी लाते हैं, बट मैं हमेशा एक बेयर मिनिमम लेके चलता हूं कि पंद्रह प्लस नंबर की उम्मीद की जाती है बीस में से, राइट। तो पंद्रह प्लस नंबर की इसमें से उम्मीद की जाती है। और ये चीज ध्यान रखना यार, जर्नल पेपर में कई बार लोग सोचते हैं कि चलो मैं तो अपने सब्जेक्ट में अच्छा कर लूंगा, लेकिन अगर आप देखें तो जर्नल पेपर बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसके मार्क्स इंक्लूड होते हैं। Journal paper is not qualifying in nature, तो इसके मार्क्स आपके इंक्लूड होते हैं। तो इसमें आपको मैक्सिमम नंबर ड्रॉ करने हैं, खींचने हैं, जिससे आप मेरिट में अपने आप को और प्रूफ कर पाए। तो देखिए इसके अंदर ये दे रखे हैं, एनालॉजीज आती है, सिमिलैरिटी, डिफरेंसेस आते हैं, स्पेस विजुअलाइजेशन, प्रॉब्लम सॉल्विंग, ये ठीक है। तो ये सारा आपका जो है इसमें नजर आता है। पंद्रह प्लस अगर आप इसमें नंबर लाते हैं तो ठीक नंबर माने जाते हैं। और देखिए अरिथमेटिक एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी, ये आज के टाइम में थोड़ा सा ये लेवल हाई कर दिया गया है। पहले थोड़ा सा कहते हैं कि आसान रहता था, बट अगर अब मैं बोलूँ तो लेवल ठीक ठाक आ रहा है। बारह से पंद्रह नंबर भी इसमें है ना एक अच्छा स्कोर माना जा सकता है। बारह से पंद्रह का स्कोर एक अच्छा स्कोर माना जा सकता है, राइट, ये ध्यान रखिएगा। बारह से पंद्रह का स्कोर एक अच्छा स्कोर माना जा सकता है, बाकी आप प्लस कितना भी कर लीजिए। चलिए सिंप्लीफिकेशन, डेसिमल, डेटा इंटरप्रिटेशन, ये सब एलसीएम, एचसीएफ ये आप पढ़ते ही हैं, है ना, ratio, proportion, percentage, average, profit and loss, mensuration तक आ रही है। देखिए इसमें time and work, time and distance, table and graphs, ये सब आपको देखने को इसमें मिलता है, राइट। उसके बाद आपका हिंदी लैंग्वेज कॉम्प्रिहेंशन, इसमें जिस लेवल पे लोगों की हिंदी होती है, ऑब्वियस बात है सोलह से सत्रह नंबर कहीं नहीं जाते बच्चों के, क्योंकि तैयारी वो कर लेते हैं उस लेवल की, ठीक है, तैयारी वो उस लेवल की कर लेते हैं कि भाई उनका सोलह सत्रह नंबर यहाँ पे बन जाता है। तो एक देखिए आज के टाइम में क्या हो रहा है, DSSSB में एक बहुत अच्छी बात क्या है कि आज के टाइम में ना इंग्लिश और हिंदी में, हिंदी का तो अगर मैं बोलूँ तो ठीक ठाक रहता है, इंग्लिश में आजकल हार्ड कोर ग्रामर वाला कॉन्सेप्ट खत्म हो गया है। मतलब अगर मैं बोलूँ तो उसके अंदर मैंने जो पेपर जितने एनालिसिस करे हैं, लगभग लगभग बीस में से छह या सात तो वोकेबलरी आ जा रही है। फिर उसके अंदर पांच जो है आपके क्या आ जाते हैं, पांच नंबर आ जाते हैं पैसेज से, ठीक। तो अगर आप इंग्लिश का देखेंगे तो इंग्लिश में अगर मैं बात करूं, इसको मैं डिवाइड भी करता हूं, इंग्लिश मेरा सब्जेक्ट है दोस्तों, तो अगर मैं बोलूं सिक्स टू सेवन नंबर की तो लगभग लगभग वोकेबलरी आ रही है, ठीक। दो कॉमन एरर आ जाती है, दो कॉमन एरर आ जाती हैं लगभग लगभग। पांच नंबर का पैसेज आ जाता है, पांच नंबर का पैसेज आ जाता है। एक या दो जो है ब्लैंक्स आ रहे हैं, मतलब उसके अंदर वो कैप भी हो सकती है, उसके अंदर अंडरस्टैंडिंग भी। और अगर मैं बात करूं तो दो नंबर जो है वो जंबल सेंटेंस आ रहा है, दो नंबर के जंबल्ड सेंटेंस आ रहे हैं, और बाकी जो मिसलेनियस है थोड़ा बहुत रहता है वो आ जाता है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा कि लगभग लगभग मेरे हिसाब से आज के टाइम में पेपर जो है DSSSB की इंग्लिश का वो उतना हाई लेवल नहीं है। अगर कोई बैठकर ठीक से तैयारी कर लेगा तो एक अच्छे नंबर वो ग्रैब कर सकता है, ठीक है ना, वो एक अच्छे नंबर जो है ग्रैब कर सकता है। ईडियम्स एंड फ्रेजेस एक दो आ जाते हैं, लेकिन मैं उसको वोकैबुलरी में ही काउंट करता हूं, ठीक है। सिनोनिम एंटोनिम्स आ जाते हैं, करेक्शन आ जाती है। यस, ये भी ध्यान रखना, एक से लेकर दो स्पेलिंग्स भी आ रही हैं। हाँ जी, एक और दो स्पेलिंग्स भी आ रही है जो बहुत ही अप्रोचेबल, बहुत आसान होती हैं, तो आसानी से की जा सकती है। मैं जो आज के टाइम में बच्चों को टारगेट देता था, क्योंकि इंग्लिश का एक हवा रहता है, इंग्लिश का एक डर रहता है लोगों में, तो मैंने जो आज के टाइम में टारगेट दिया कि भाई पंद्रह से नीचे इंग्लिश में बर्दाश्त नहीं है, और अगर मैं बोलूँ उससे कम में फिर मेरिट में नजर आना मुश्किल हो जाएगा। क्योंकि आज के टाइम में मैंने लोगों से पूछा है, प्रैक्टिस सेट करते हैं तो बोलते हैं सर सोलह सत्रह अठारह नंबर तक आ जाते हैं। तो इसका मतलब समझिए लोग अब इंग्लिश को एलियन नहीं मान रहे हैं, अब इंग्लिश को वो नहीं मान रहे कि यार इंग्लिश में तो साहब, मैं मेरे को ध्यान है, मैं पहले पढ़ाता था तो उसमें बोलते थे सर सात दिला दो, आठ दिला दो, बस थोड़ा सा किसी तरह दस तक आ जाए। तो आज के टाइम में वो डायलॉग बिल्कुल ख़त्म हो गए। हमें कम से कम पंद्रह प्लस, सोलह प्लस, सत्रह प्लस लाने और यहीं से स्कोर हमें खींचना है। पैसेज बहुत अप्रोचेबल होता है, बहुत आसान होता है। अगर आप रोज की एक बेसिक रीडिंग करते हैं तो पैसेज में आपको दिक्कत नहीं आएगी, राइट, ये ध्यान रखिएगा। तो आपको पैसेज के अंदर दिक्कत नहीं आएगी, ये ध्यान रखिए। अब यहां पर अगर मैं बात करूं, यहां पर अगर मैं बात करूं दोस्तों, तो ये जो है आपका, हाँ जी, अगर मैं बात करूं तो ये देखिए, ये आपका सीडीपी का है, ये जो है पार्ट आपका सीडीपी का है, ये ध्यान रखिएगा, काफी लेंदी है तो एक बार देख लेते हैं दोस्तों। इसमें अगर मैं बोलूं तो देखिए ग्रोथ, कंसेप्ट, डेवलपमेंट, सोशलाइजेशन, ये सब चीजें जो हैं जो सीडीपी के अंदर, ये आपका जो रहेगा ये आपका हंड्रेड नंबर का रहेगा, है ना, ये आपका हंड्रेड नंबर का रहेगा, ये ध्यान रखिएगा। तो ये सारी चीजें जो हैं आपको क्या है पीआरटी के अंदर पढ़नी है। दो सौ नंबर का पेपर होगा, सौ नंबर जर्नल पेपर है और सौ नंबर जो है वो आपका क्या है दोस्तों, वो है आपका सीडीपी जो आपको यहां पर दिख रहा है। Role of primary secondary socialization agencies, theoretical perspective in learning behaviour and all factor effective learning and their implication. तो एक अच्छा खासा देखिए इसमें एनईपी भी आ चुका है, है ना। और अगर मैं बोलूं तो आपका क्या कहते हैं, अपना राइट टू इंफॉर्मेशन वाला भी और सॉरी राइट टू एजुकेशन वाला भी है आपका, ठीक है। तो और सारी चीजें जितनी भी है वो आपको पढ़ के जानी है, ठीक, ये ध्यान रखिएगा। तो अगर मैं अब आपसे बात करूं तो देखिए यहां पर जो है, आ, अगर मैं बात करूं दोस्तों तो यहां पर जो है, अगर मैं छोटा सा एक साइड ले लेता हूं बस, हाँ जी एक मिनट ले लेता हूं बस। देखिए इसमें एक चीज और ध्यान रखना, जैसे आपका 200 नंबर का है, ठीक है, यहां पर 100 जो है वो आपका जर्नल है और आपका जो 100 है वो आपका क्या है, अगर मैं बोलूं तो मेन पेपर है, या जिसको डोमेन बोलते हैं हम, ठीक है, डोमेन है या जो आपका मेन पेपर है। तो दोस्तों ये भी अभी बीच में बात आई थी कि इनमें मिनिमम क्वालिफिकेशन आपको चाहिए, सॉरी मिनिमम आपको कितने नंबर चाहिए। देखिए पहले तो मेरा एक चीज मानना है कि मिनिमम वाला हमें छोड़ ही देना चाहिए, क्योंकि मेरिट इतनी हाई जा रही है कि अगर आप मिनिमम वाला सोचेंगे तो मेरिट तक तो कभी नहीं पहुंच पाएंगे, ठीक है ना। पहले के टाइम में ये था कि जर्नल पेपर में, पहले की बात कर रहा हूं, और देखिए हर चीज क्या होती है नोटिफिकेशन के बाद क्लियर होती है, तो हम लोग अभी जो बात करेंगे वो पुरानी नोटिफिकेशंस के अकॉर्डिंग बात कर लेते हैं, नई अभी नोटिफिकेशंस में थोड़ा सा टाइम लगेगा और चीजें हैं दूसरे वार्डन और उसकी आ चुकी है, उसके अकॉर्डिंग देख सकते हैं हम। अच्छा देखिए पहले के टाइम में इसमें 40% रिक्वायरमेंट थी, ये आपका पहले था, फॉर्मर था, मतलब अगर मैं बोलूं तो प्रीवियस नोटिफिकेशन में था, ठीक है ना। पहले आपको क्या थी, 40% की रिक्वायरमेंट थी, अगर आपको इसको 40 नंबर लाने होते थे, है ना, 100 में से, तभी आपका सेकंड पेपर चेक होगा। लेकिन आज के टाइम में ये जो है अब ये इसको नहीं है। करंट नोटिफिकेशन ये कहती है कि आपको डोमेन में 40% लाने हैं, ठीक है ना, डोमेन में आपको 40% नंबर लाने हैं, ये ध्यान रखिएगा। और दूसरी बात ये है, अगर आप डोमेन में 40% नंबर ले आते हैं तो आपका दूसरा बाकी आगे आपको चीजों के लिए जाएंगे। और एक चीज ध्यान रखिएगा, ये जो है इसके 100 जितने भी नंबर है ये क्वालिफाइंग नहीं है, ये मार्क्स ऐड होंगे, ये वाले मार्क्स जो है वो ऐड होते हैं, ये ध्यान रखिए। मतलब अगर आप 200 नंबर का पेपर दे रहे हैं तो डोमेन में मिनिमम 40 आपको चाहिए 100 में से। हाँ, जर्नल पेपर का कोई ऐसा क्राइटेरिया नहीं है, जर्नल पेपर में आपके कितने भी नंबर आए उससे कोई मतलब नहीं है क्वालिफाइंग का, बट येस जर्नल पेपर के जो मार्क्स है वो आपकी ओवरऑल मेरिट के अंदर जुड़ेंगे, ठीक। बाकी मेरे को ये क्राइटेरिया इसलिए सूट नहीं करता है दोस्तों क्योंकि आप 40-50 के चक्कर में फंसेंगे तो आप मेरिट तक तो कहीं नहीं पहुंच सकते। और ऐसा नहीं है गाइस कि आप इसमें 100 में से 90 ले आएंगे और यहां पर आप 35 ले आएंगे, 100 मतलब क्या कहते हैं 25 का मेरिट हो जाए एंड ऑल दैट, तो कहीं से कोई तुक, वो सब नहीं है। आज के टाइम में मेरिट उस लेवल पे जाने लगी है कि आपको दोनों के अंदर बहुत शानदार परफॉर्म करना पड़ेगा। मैं इनकी मेरिट की भी आने वाले टाइम में बात करूंगा कि प्रीवियस एग्जाम्स में क्या मेरिट गई है, कैसे है। तो मेरी एक रिक्वेस्ट बस आपसे यही है कि इसको आप तैयारी शुरू कर दीजिए, है ना। और अगर आप हम लोगों के साथ भी जुड़ना चाहते हैं तो हमारे साथ भी आप जुड़ सकते हैं। DSSSB की कंप्लीट प्रिपरेशन हमारे यहाँ भी पूरी स्टार्ट हो चुकी है, ठीक है। और मैं भी आपको उसमें मिलूंगा इंग्लिश पढ़ाता हुआ, हिमांशु सर उसमें मिलेंगे, ठीक है। और बाकी जो है अजय सर और बाकी जितने भी टीचर हैं हमारे यहाँ पढ़ाते हैं, सबको आपको वहां पर देखने को मिलेंगे, ठीक है। हमारी तरफ से वार्डन वाले बैच जो है, जिसकी पोस्ट जो है 271 पोस्ट आई थी, है ना, और 62 पोस्ट जो है वो Matron फीमेल की है। ये बैचेस हमारी तरफ से स्टार्ट हो रहे हैं, हो चुके हैं, लाइव प्लस रिकॉर्डेड हमारी तरफ से मिल रहे हैं। तो आपको कोई भी इंफॉर्मेशन अगर हमारे साथ रेगुलर पढ़ाई करनी है तो हमारे साथ जुड़ सकते हैं, कनेक्ट हो सकते हैं और हमारे साथ ज्वाइन कर सकते हैं। मेरी यूट्यूब पर भी क्लासेस होती हैं, यूट्यूब पर भी आप मेरे साथ 10:30 बजे जुड़ सकते हैं टीजीटी पीजीटी चैनल पे। और ये टेलीग्राम जो है वो मेरा ग्रुप है इंग्लिश बाय Deepak Sir, तो वहां पर भी आप कनेक्ट हो सकते हैं। तो Testbook SuperCoaching आपके लिए आ चुका है मार्केट में और आपकी पूरी हेल्प। और गाइज बहुत टाइम से मैं D DSSSB की प्रिपरेशन करा रहा हूं, तो मैं आपको बता सकता हूं ये वो एग्जाम है जो कम से कम अभी अगर नहीं जागे, टाइम से नहीं जागे तो गाइज एकदम से निकलने वाला एग्जाम नहीं है। मैथ्स अच्छे लेवल का आता है इसमें, ठीक है। सीडीपी तो आपको बहुत डिटेल में आनी ही चाहिए, तो इसके लिए आप एक प्लान्ड प्रिपरेशन चाहिए जो मुझे लगता है आपको करनी चाहिए। और जल्दी से जल्दी नोटिफिकेशन के बाद इसकी तैयारी प्लीज मत करिएगा, वो बहुत लेट हो जाता है ना। तो आप लोग सब कनेक्ट हो सकते हैं। Thank you so much. मैंने ये छोटी सी इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करी। मेरा नाम दीपक है, the one who takes care of English language. Thank you so much guys, bye bye from my side.